Good morning guys, welcome to banking English mania का आज है 15 अगस्त और 15 अगस्त के the Hindu article में आप सबका स्वागत है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का पहला वर्ड। पहला वर्ड है नेव। इसका मतलब होता है दुष्ट, फ्रॉड को कहा जाता है नेव। जो बदमाश है या फिर धोखेबाज है वो होता है नेव। सिनोनिम होंगे इसके मिसक्रिएंट, रोग, स्कैम्प, ये इसके सिनोनिम है। स्कैम्प मिस भी क्या होता है, बदमाश, शरारती को कहा जाता है। रोग जो गुंडा है या फिर धोखेबाज टाइप का है, लुच्चा टाइप का है, वो होता है रोग। मिसक्रिएंट ये भी क्या है, दुष्ट बदमाश को कहा जाता है। कुछ और सिनोनिम है इसके, जैसे रैप्सकोलियन, इसका मतलब भी क्या होता है, बदमाश शरारती को कहा जाता है। स्कैलीवेग या फिर स्केलावेग, दोनों ही आप देखोगे, इनका मतलब क्या होता है, बदमाश शरारती को कहा जाता है। वारलेट होगा, इसका मतलब क्या है, बदमाश शरारती दुष्ट को कहा जाता है। और रास्कल होगा, स्विंडलर होगा, धोखेबाज को कहा जाता है स्विंडलर। प्रोटागो एंटागोनिस्ट होगा, विलेन को कहा जाता है एंटागोनिस्ट, जो क्या होता है, दुष्ट टाइप का बदमाश है, गुंडा है, वो होता है एंटागोनिस्ट। और इसका जो एंटोनिम होगा वो क्या होगा, प्रोटागोनिस्ट, ठीक है, हीरो को कहा जाता है प्रोटागोनिस्ट। तो ये होता है। एग्जाम्पल होगा इसका, he is known as notorious knave of this area, वह इस इलाके के कुख्यात गुंडे के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है नॉटी। इसका मतलब होता है जटिल, ट्रबलसम को कहा जाता है नॉटी, जो गांठदार है वो होता है knotty, which is difficult to understand because of its intricacy, कि जटिलता के कारण जो आपको समझना आए वो होता है नॉटी। सिनोनिम होंगे इसके मिस्टिफाइंग, परप्लेक्सिंग, कॉम्प्लेक्स, ये इसके सिनोनिम है। मिस्टिफाइंग मीन्स क्या होता है, जो रहस्य बना हुआ है या जो समझ से परे है वो होता है मिस्टिफाइंग। परप्लेक्सिंग कंफ्यूजिंग को कहा जाता है, जो समझना है। कॉम्प्लेक्स जो काफ़ी जटिल है। कुछ और सिनोनिम है इसके, जैसे बाइजेंटाइन होगा या फिर बीजेंटीन भी बोलते हैं इसे, ठीक है। बाइजेंटाइन मीन्स क्या होता है, जटिलता को कहा जाता है या जटिल है जो वो होता है। लेबरिंथ होता है, आ, इसका मतलब क्या होता है, भूल भुलैया या फिर जो जहाँ से निकलना काफ़ी मुश्किल है, जो समझ ना आ रहा हो वो होता है लेबरिंथ। इन्वॉल्यूशन होता है, जो काफ़ी घुमावदार है, समझ ना आ रहा हो, सिर के ऊपर से जा रहा है, बेचीदा है, वो होता है इन्वॉल्यूशन। एडजेक्टिव होगा इसका इन्वॉल्यूट और लेबरिंथ का लेबरिंथाइन, ठीक है, भूल भुलैया को कहा जाता है। एग्जाम्पल होगा इसका it was his naughty idea, ये जो है उसका जटिल आइडिया था या नोटी आइडिया था। तो गाइज अगला वर्ड है कुडोज। इसका मतलब होता है प्रशंसा, प्रेज को कहा जाता है कुडोज। जैसे इमेज में दिख रहा होगा ये कौन है, देवेंद्र झाझरिया है। इन्होंने जब 2016 में पैरालंपिक में गोल्ड मेडल जीता था तो इनको काफ़ी कुडोज मिला, काफ़ी प्रशंसा मिली, इनको काफ़ी सम्मान दिया गया, ऑनर दिया गया, तो ये होता है कुडोज। सिनोनिम होंगे इसके एस्टीम, अप्लोज, अक्लेम, ये इसके सिनोनिम है। इसे क्लेम से कंफ्यूज नहीं करना, क्लेम इस होता है दावा ठोकना और एक क्लेम इस होता है किसी वाह वाही करना या फिर प्रशंसा करना, ठीक है, ये होता है अक्लेम। और अप्लोज मीन्स होता है किसी की सराहना करना, तालियों से उसका हर्षवर्धन करना, ठीक है, ये होता है अप्लोज। एस्टीम, किसी का सम्मान करना, आदर करना, ठीक है, ये होता है एस्टीम। इसके कुछ और सिनोनिम है, वैसे सिनोनिम काफ़ी हैं इसके, पर कुछ सुन लो, जैसे एनकोमियम हो गया, प्लॉडिट हो गया, इनका मतलब क्या होता है, तारीफ़ करना, एनकोमियम किसी की तारीफ़ करना। और एकोलेड होता है, लॉरेल होता है, लॉरेल की स्पेलिंग होती है L A U R E L, laurel. और क्या होता है, लाउडेशन होता है, प्रेज होता है, कॉम्प्लीमेंट होता है, किसी को कॉम्प्लीमेंटेशन देना, कमेंडेशन होता है, किसी की तारीफ़ करना, ठीक है। पैनिग्रिक होगा, यूलॉजी होगा, यूलॉजी यहाँ पे क्या यूज हुआ है, ई यू मतलब अगर कहीं पे लगा हुआ है यू तो इसका मतलब क्या है, वो कुछ पॉजिटिव दिखाएगा, और लॉजी मतलब होता है कुछ कहना, तो यूलॉजी किसी के बारे में कुछ अच्छा कहना, ठीक है, तो ये होता है। एग्जाम्पल होगा इसका, when team won the match they were given lots of kudos. जब जो टीम है वो मैच जीती तो उसको काफ़ी सारी बधाइयाँ मिली या उसकी काफ़ी प्रशंसा की गई, ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। बढ़ते हैं आगे। तो गाइज अगला वर्ड है पियर, इसका मतलब होता है सहकर्मी, दूसरा मीनिंग होता है इसका झांकना, तीसरा मीनिंग होता है इसका शिष्ट। तो ये तीनों ही मीनिंग देगा। हाँ, सहकर्मी मतलब जो फेलो है, जैसे ये टेबल के ऊपर बैठे हुए हैं, और दूसरा मतलब क्या है इसका झांकना, जब आप चुपके से कहीं पे झांकते हो या फिर ताकते हो, वो होता है पियर। और तीसरा मीनिंग है इसका शिष्ट, जो शिष्टजन है, सम्मानीय लोग हैं या फिर जो नोबल है, वो होता है पियर। इसके सिनोनिम देखते हैं, को वर्कर होगा, कंपेयर होगा, को इक्वल, तो ये इसके सिनोनिम है। को इक्वल मतलब जो बराबर है, इक्वल है, एक समान है। कंपेयर जो साथ में है, को वर्कर जो साथ में एक सहकर्मी है, वो होता है, ठीक है, तो ये इसके सिनोनिम है। कंटेम्पोरेरी होगा, जो समकालीन होता है, हाँ, वो होता है कंटेम्पोरेरी, मतलब एक ही उसमें वो होता है। और कलीग होगा, सहकर्मी को कहा जाता है, तो ये क्या है, इसके सिनोनिम है। इसके कुछ और सिनोनिम बताता हूँ मैं आपको जो झांकने के या ताकने के उसमें है, जैसे गॉक होगा, ओगल होगा, इसका मतलब क्या होता है, बुरी नज़र से देखने को कहा जाता है या घूरने को कहा जाता है, गॉक, ओगल। गेज होगा, स्टेयर होगा, स्नूप होगा, ताकने को कहा जाता है स्नूप। गैप होगा, इसका मतलब क्या होता है, ताकना। वैसे गैप का मतलब खाली स्थान भी होता है, जो बीच में जगह होती है, और दूसरा मीनिंग क्या होता है इसका, ताकना भी होता है, तो ध्यान रखना। इसका एग्जाम्पल होगा, he got he has got criticism from his peers, उसे अपने साथियों से आलोचना मिली, ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है हेरेटिक, इसका मतलब होता है नास्तिक या सिस्मेटिक को कहा जाता है हेरेटिक, जो अधर्मी हो या धर्म के विरुद्ध जा रहा हो, अलगाववाद टाइप का है, विद्रोही टाइप का है, वो होता है, ठीक है। सिनोनिम होंगे इसके एपोस्टेट, पैगन, रेनिगेट, ये इसके सिनोनिम होंगे। अपोस्टेट, पैगन, इसका मतलब क्या होता है, अधर्मी, जो धर्म के विरुद्ध है। रेनिगेट, जो भगोड़ा है, अपने धर्म को छोड़ के भाग रहा है, वो होता है रेनिगेट। और नॉन कन्फॉर्मिस्ट होगा, इसका मतलब क्या होता है, जो परंपरा विरोधी हो, जो रूढ़ी विरोधी हो, या जो सिद्धांत चले आ रहे उसका विरोध कर रहे, वो होता है नॉन कन्फॉर्मिस्ट। और क्या होता है, डिसेंटर होगा, धोखेबाज को कहा जाता है डिसेंटर। सेपरेटिस्ट होगा जो अलगाववाद टाइप का है। डिसिडेंट होगा जो कैसा है, विरुद्ध खड़ा हो रहा है, वो होता है डिसिडेंटल, ठीक है। तो ये होते हैं इसके सिनोनिम। एग्जाम्पल होगा इसका the heretic met with severe persecution, जो विधर्मी है उसको गंभीर उत्पीड़न का सामना करना पड़ा, या जो नास्तिक है उसे गंभीर उत्पीड़न का सामना करना पड़ा। जैसे कि पृथ्वी गोल है, जब ये किसी ने पहली बार कहा तो जो है उसको फांसी पर चढ़ा दिया गया था, क्योंकि उनकी किताबों में क्या लिखा गया था कि जो है पृथ्वी कैसी है, फ्लैट है। तो इस वजह से क्या कहा गया कि ये अलगाववाद टाइप का है, नास्तिक टाइप का है, अधर्मी है, ये जो किताबों में लिखा गया है धार्मिक किताबों में, ये उसके विरुद्ध बोल रहा है, तो उसको फांसी पर चढ़ा दिया गया था। तो ये था, क्या है ये, नास्तिकता है। तो ये हो जाएगा। अगला वर्ड है कोवर्ट। इसका मतलब होता है गुप्त, हिडन को कहा जाता है कोवर्ट, जो छिपा हुआ है, जो सीक्रेट है वो होता है कोवर्ट। सिनोनिम होंगे इसके अंडर कवर, सीक्रेट, स्टील्थी, ये इसके सिनोनिम होंगे। इसका मतलब क्या होता है, जो हिडन है। आ, कुछ और सिनोनिम है इसके, जैसे क्लैंडेस्टाइन होगा जो छिपा हुआ है, क्लैंडेस्टाइन गुप्त है, जो सीक्रेट है वो होता है क्लैंडेस्टाइन। सरप्टिशियस होता है। और कुछ मैं फ्रेज बताता हूँ आपको, जैसे अंडर रैप, इसका मतलब क्या होगा, जो छिपा हुआ है, गुप्त है। जैसे government tried to keep the report under wraps, जो गवर्नमेंट है वो जो रिपोर्ट है उसको क्या करने की कोशिश कर रही है, गुप्त रखने की कोशिश कर रही है। तो ये होता है। क्लॉक एंड डैगर होता है, इसका मतलब क्या होता है, सीक्रेट को कहा जाता है। तो ये भी आप ध्यान रख सकते हो। एग्जाम्पल होगा इसका, behind his soft behaviour he has some covert intentions. उसके सॉफ्ट बिहेवियर के पीछे उसका कुछ गुप्त इंटेंशंस हैं, कुछ गुप्त इरादे हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। बढ़ते हैं आगे। तो गाइस अगला वर्ड है वर्बोज। इसका मतलब हो जाएगा वाचाल, वर्डी को कहा जाता है वर्बोज। जो, जो टॉकेटिव टाइप का है वो होता है वर्बोज। इमेज में दिख रहा होगा ये बसंती है, ये बहुत ज़्यादा कैसी है, वर्बोज टाइप की है, बहुत ज़्यादा बातें करने वाली। सिनोनिम होंगे इसके गैबी, सरकमलोक्यूटरी, गैरुलस, ये इसके सिनोनिम है। इनका मतलब भी क्या होता है, खूब सारे बातें करना। कुछ और वर्ड बताता हूँ मैं आपको, जैसे पार्ले होगा, पार्ले में क्या होता है, बातचीत को कहा जाता है। डायलॉग होता है, जो दो लोगों के बीच में बातचीत होती है वो होता है डायलॉग। और लॉन्ग विंडेड होगा, विंडी होगा। लॉन्ग विंडेड मीन्स क्या होता है, जो खूब लंबी चौड़ी बातें करता है वो होता है long winded. Windy, W I N D Y, इसका मतलब क्या होता है, हवादार भी होता है और दूसरा मीनिंग होता है इसका वाचाल। तो ध्यान रखना, विंडी का मतलब क्या है, हवादार भी होता है और दूसरा हाँ, बातचीत को भी कहा जाता है, ठीक है। पेरीफ्रेस्टिक होगा। पेरीफ्रेस्टिक मीन्स क्या होता है, जो खूब बातें करता है, लंबी चौड़ी बातें करता है, वो होता है पेरीफ्रेस्टिक। प्लियोनेस्टिक होगा, Pleonastic, P L E O N A S T I C, pleonastic. इसका मतलब क्या होता है? वाचाल को कहा जाता है। तो ये क्या है इसके सिनोनिम है। एग्जाम्पल होगा इसका, she is a verbose woman, वो जो है एक वाचाल महिला है, ठीक है। तो ये इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। अगला वर्ड है ब्रिंकमैनशिप, इसका मतलब होता है अस्थिरता। डेंजर को बोला जाता है ब्रिंकमैनशिप। यहाँ पे दिख रहा होगा यूक्रेन और रसिया है, ये आपस में इनका जो बॉर्डर है वहाँ पे क्या है, काफ़ी अस्थिरता है, काफ़ी डेंजर है, ठीक है। तो दोनों ही है। तो ये होता है ब्रिंकमैनशिप। सिनोनिम होंगे इसके हैजार्ड, मैनस, फ्लक्चुएशन। ये इसके मैनस में क्या होता है? खतरनाक। ये जो डेंजर है वो होता है। हैजार्ड में क्या होता है? खतरनाक। फ्लक्चुएशन जो उतार चढ़ाव होता है वो होता है, ठीक है। वैसिलेशन होगा, इनकंसिस्टेंसी होगा, ये भी क्या है? अस्थिरता को कहा जाता है। जो इधर उधर ढोल रहा है वो होता है वैसिलेशन। तो ये भी इसके सिनोनिम होंगे। एग्जाम्पल होगा इसका, their political brinkmanship was the main reason of breaking the alliance. जो अलायंस है, जो गठबंधन है, उसके टूटने का मुख्य कारण पॉलिटिकल ब्रिंकमैनशिप है, जो राजनीतिक अस्थिरता है, ठीक है। तो ये इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। अगला वर्ड है गार्ब, इसका मतलब होता है परिधान। क्लोथ्स को कहा जाता है गार्ब, जैसे इमेज में भी दिख रहा होगा, ये होता है कॉस्ट्यूम को कहा जाता है गार्ब। सिनोनिम होंगे इसके अटायर, अपेरल, गारमेंट्स, ये इसके सिनोनिम होंगे। इनका मतलब भी क्या होता है? परिधान को कहा जाता है, कपड़ों को कहा जाता है। कुछ और सिनोनिम है जैसे आउटफिट होगा, हैबिट होगा। हैबिट भी क्या है? आदत को भी कहा जाता है, और दूसरा मतलब क्या है इसका? क्लोथ्स को भी कहा जाता है। तो ध्यान रखना, हैबिट आदत भी होता है और दूसरा क्लोथ्स भी। आउटफिट जो परिधान होता है, हैबिलीमेंट होता है, जैसे ये हैबिट बना है वैसे हैबिलीमेंट भी बना है, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? क्लोथ्स होता है। रिग आउट होता है, इसका मतलब क्या होता है? बाहरी जो कपड़ा होता है वो होता है रिग आउट। तो ये भी ध्यान रखना। एग्जाम्पल होगा इसका, he wore the garb of a scout not a general. उसने जो है किसी जनरल का नहीं बल्कि किसी स्काउट का पोशाक पहना था, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। बढ़ते हैं आगे। तो गाइस आज का रूट वर्ड है स्पेक्टो, इसका मतलब हो जाएगा टू लुक या फिर एग्जामिन, देखने को या फिर जांच को कहा जाता है स्पेक्टो। कहीं भी, भी आप स्पेक्टो देखोगे ये वाले सेंस दे रहा होगा। जैसे स्पेक्टेकुलर, इसका मतलब क्या हो जाएगा? इंप्रेसिव एंड आई कैचिंग, शानदार को कहा जाता है स्पेक्टेकुलर, जो ज़बरदस्त होता है, ठीक है। इंट्रोस्पेक्ट, इसका मतलब क्या हो जाएगा? To examine your own thoughts and feelings, आत्मविश्लेषण करने को कहा जाता है इंट्रोस्पेक्ट। इंट्रो मीन्स क्या होता है? अंतःकरण, ठीक है। वैसे retrospect, thinking about something in the past, बीते हुए को याद करने को कहा जाता है रेट्रोस्पेक्ट। रेट्रो मतलब पास्ट को कहा जाता है। वैसे सरकमस्पेक्ट, सर का मतलब क्या होता है? चारों तरफ, अराउंड को कहा जाता है, स्पेक्ट मतलब देखना। तो जो चारों तरफ देख के चल रहा है वो कैसा होगा? कॉशस होगा, वैरी होगा, चेरी होगा, लेरी होगा, सावधान होगा, ठीक है। वेरी चेरी लैरी, इसका मतलब क्या होता है? सावधान कहा जाता है। वैसे ही स्पेक्टेटर, इसका मतलब क्या हो जाएगा? ऑन लुकर, व्यूवर को कहा जाता है, या फिर दर्शक को कहा जाता है स्पेक्टेटर। स्पेक्टेट इसका वर्ब फॉर्म होगा, इसका मतलब हो जाएगा देखना, ठीक है। तो ऑन लुकर व्यूवर को कहा जाता है स्पेक्टेटर। तो बढ़ते हैं अब आगे। तो गाइज जो लोग लाइक नहीं कर रहे अच्छी बात नहीं है, दस बारह पे अटका दिया यार तुम लोगों ने, तो लाइक लुइक कर दिया करो अगर सेशन अच्छा लगता है तो, ठीक है। बढ़ते हैं अब आगे। तो गाइज आज की पहली ईडियम है फ्रॉम डॉन टू डस्क। इसका मतलब होता है from early morning to night. वैसे डॉन मीन्स क्या होता है? मॉर्निंग को कहा जाता है, और डस्क मतलब शाम, तो सुबह से शाम तक। तो इसका क्या मतलब होगा? सुबह से शाम तक। जैसे एग्जांपल है I have to work from dawn to dusk on the farm. मुझे जो है फार्म में सुबह से शाम तक कार्य करना पड़ता है, ठीक है। तो ये इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। अ, अगली फ्रेज है कट कॉर्नर। इसका मतलब क्या होता है? Cut corners means to do something badly और चीपली। लापरवाही से किया गया काम को कहा जाता है कट कॉर्नर्स, ठीक है। अ, जैसे एग्जांपल है they really cut corners when they built this bathroom. उन्होंने जो है बड़े ही लापरवाही से कार्य किया जब इस बाथरूम को बनाया गया। वैसे कट कॉर्नर क्या होता है? जब आप शॉर्टकट लेते हो, ठीक है, और शॉर्टकट के चक्कर में क्या होता है, चीज़ें ख़राब हो जाती हैं, लापरवाही से होती हैं, क्योंकि आप जल्दी में होते हो। आप क्या कर रहे हो, शॉर्टकट ले रहे हो, मतलब कट कॉर्नर ले रहे हो और किनारे वाला भाग छोड़ दे रहे हो। तो ऐसे में क्या है, उसमें अच्छी नींव नहीं आती, अच्छे ढंग से बन नहीं पाता है, तो ये होता है। अ, अगला, अगली फ्रेज है बीवर अवे। इसका मतलब होता है वर्क हार्ड, कठिन श्रम करने वाले को कहा जाता है बीवर अवे। जैसे एग्जांपल है he has been beavering away at that project for months. वो जो है महीनों से उस कार्य, उस प्रोजेक्ट पर कठिन परिश्रम कर रहा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अ, अगली फ्रेज है स्पिल ओवर। इसका मतलब होता है something that is too large, क्षमता से अधिक होने को कहा जाता है स्पिल ओवर। सपोज आपके पास कोई गिलास है, उसमें आप कॉफ़ी डाल रहे हो और जो है कॉफ़ी जो है बाहर निकलने लग रही है, मतलब बाहर आ रही है, तो वो क्या है, जो बाहर निकल रहा है वो क्या है, क्षमता से अधिक है, वो ज़्यादा है आपके पास, something that is too large, वो लार्ज है आप पे। तो ये होता है। जैसे एग्जांपल है I try not to let my work spill over into my life outside the office. I try, मैं कोशिश करता हूँ कि जो मेरा वर्क है वो इतना ज़्यादा ना हो जाए कि वो ऑफिस के बाहर भी आ जाए, ठीक है। मतलब घर पे भी वो ये काम चल रहा है, माइंड पे चल रहा है, तो मैं इतना जब मैं इतना कोशिश करता हूँ कि वो इतना आगे तक ना जाए। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। तो गाइज बढ़ते हैं अब आगे। तो गाइज ये क्विज थी जो आपको सॉल्व करनी थी। क्या था, they couldn't go there and for the help of two. वो जो है तुम दोनों की, वे तुम दोनों की हेल्प के बिना वहाँ नहीं जा सकते थे। तो ये था, लेकिन एक्चुअली में मीनिंग ये नहीं दे रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पहले नीचे कंसेप्ट में देखते हैं, बट फॉर का मतलब क्या होता है, विदाउट। जैसे नीचे एग्जांपल है I can not do this work But for your help, मैं जो हूँ ये कार्य तुम्हारी हेल्प के बिना नहीं कर सकता। I can not do this work without your help, या तो ऐसा लिखो विदाउट या बट फॉर लिखो, दोनों का मतलब सेम है। वैसे ऊपर होना था they couldn't go there and for the help of two, तो यहाँ पे नहीं होना, ये नहीं होना था, यहाँ पे क्या होना चाहिए था but for, they couldn't go there but for the help of two, तुम दोनों की हेल्प के बिना वो वहाँ नहीं जा सकते थे, ठीक है। तो बढ़ते हैं अब आगे। तो गाइज ये वर्ड दिख रहे होंगे यहाँ पे, इम्प्लाई और इन्फर, इसका मतलब होता है, इन दोनों का ही मतलब होता है अर्थ निकालना। अब इन दोनों में क्या अंतर है, अगर किसी को मालूम है तो प्लीज़ यार कमेंट बॉक्स में लिखना, हाँ, मुझे मालूम नहीं है, ठीक है। और ये जो क्विज़ है अगर सॉल्व कर सको, वैसे काफ़ी ईजी है। क्या है, my parents prevented me in accepting the invitation, इसमें क्या एरर है वो बताना आपको, ठीक है। तो thank you guys, like and subscribe the channel.